Hello guys, good morning to all of you. Welcome to Learn With Laxmi Sharma. आज है 28 जून 2023, जिसमें हम 27 जून और 28 जून दोनों के टॉप 20 करंट अफेयर्स कवर करेंगे। इन टॉप 20 क्वेश्चंस का आपको डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन दिया जाएगा। इसके साथ ही आपको इससे रिलेटेड जो भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन होगा या जो भी एडिशनल फैक्ट्स होंगे सारा आपको कवर कराया जाएगा। और इस video की PDF आप इसके डिस्क्रिप्शन लिंक पर जाकर डाउनलोड भी कर सकते हैं। ये मेरा टेलीग्राम का चैनल है, आप इसे ज्वाइन कर लीजिएगा। इस चैनल पर भी आपको मेरे Daily Current Affairs की PDF मिल जाएगी और जो भी अपडेटेड नोटिफिकेशन होगा या वीडियोस होंगे उसकी भी इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल पर मिलेगा। सो आप इसे ज्वाइन कर लीजिएगा। और ये मेरा फेसबुक और इंस्टाग्राम का पेज है, आप इसे भी फॉलो कर सकते हो। सो गाइस, चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की इस video को, जिसमें हम 27 जून और 28 जून दोनों के टॉप 20 क्वेश्चंस का डिस्कशन करेंगे। Our first question is, who has been appointed as the new chief secretary of Punjab? Punjab के नए मुख्य सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर है ऑप्शन सी, अनुराग वर्मा। अनुराग वर्मा को पंजाब का नया चीफ सेक्रेटरी अपॉइंट किया गया है और ये पंजाब के अब 42वें चीफ सेक्रेटरी होंगे। ये 1993 बैच के एक आईएएस ऑफिसर हैं जिन्हें इस पोस्ट के लिए अपॉइंट किया गया है। इन्होंने वीके जंजुआ को रिप्लेस किया है जो इस पोस्ट से 30 जून 2023 को रिटायर होंगे। पंजाब, इसके कैपिटल है चंडीगढ़, इसके चीफ मिनिस्टर है भगवंत मान और इसके गवर्नर है Banwari Lal Purohit. Next question is, which state government will build its first under water tunnel? कौन सी राज्य सरकार अपनी पहली पानी के नीचे सुरंग बनाएगी? इसका आंसर है ऑप्शन डी, असम। असम की गवर्नमेंट ने अनाउंसमेंट की है कि वे असम की पहली अंडर वाटर टनल को डेवलप करेगी और इस टनल को ब्रह्मपुत्र रिवर के नीचे बनाया जाएगा। इस टनल को असम के नुमालीगढ़ और गोहपुर के बीच बनाया जाएगा, जिसे 6000 करोड़ रुपए के कॉस्ट पर बनाया जाएगा और इस टनल को जुलाई 2030 के एंड तक ऑपरेट कर दिया जाएगा। इसके अलावा असम के चीफ मिनिस्टर ने सोनितपुर डिस्ट्रिक्ट में 6 नए टी गार्डन मॉडल स्कूल्स को इनॉग्रेट किया है। असम, इसकी कैपिटल है दिसपुर, इसके चीफ मिनिस्टर है हिमंता बिस्वा शर्मा और इसके गवर्नर है Gulab Chand Kataria. Next question is, who has won the Taipei Open 2023 title? Taipei Open 2023 का खिताब किसने जीता? इसका आंसर है ऑप्शन सी, चीको औरा डुई वाडोयो। चीको औरा डुई वाडोयो ने इस साल 2023 का योनेक्स ताइपे ओपन टाइटल जीता है, जिन्होंने इस चैंपियनशिप के फाइनल में सू लिंग यांग को हराया है। इन्होंने ये टाइटल मेंस सिंगल के कैटेगरी में जीता है और इस साल 2023 में इस चैंपियनशिप का फोर्टी एथ एडिशन को आयोजित किया गया था, जिसे ताइपे के तियान मून एरेना में आयोजित किया गया था। मेन सिंगल टाइटल के अलावा कुछ और कैटेगरीज हैं, जिसमें विमेन सिंगल, इसे ताई जू यिंग ने जीता है।
विमेंस डबल का टाइटल ली यू लिम और सिन सेयुंग चैन ने जीता है। मेंस डबल इसे मैन वी चोंग और ती काय वोन ने जीता है और मिक्स डबल्स इसे चेन तैंग जी और तो ई वी ने जीता है। ताइपे ओपन जो कि एक बैडमिंटन टूर्नामेंट है, ये टूर्नामेंट बी डब्ल्यू एफ यानी badminton world federation world tour का फिफ्टींथ टूर्नामेंट था। Next question is which state has announced of rupees forty thousand grant for the purchase of indigenous cows? किस राज्य ने देसी गायों की खरीद के लिए चालीस हजार रुपये की अनुदान की घोषणा की है? इसका आंसर है ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट ने अनाउंसमेंट किया है कि वे दूसरे राज्यों से इंडिजेनस यानी देसी गायों के खरीदने पर चालीस हजार रुपये इंसेंटिव देगी। इस इंसेंटिव को नंद बाबा मिल्क मिशन, जिसे हाल ही में उत्तर प्रदेश में लॉन्च किया गया था, इसके अंडर दिया जाएगा। ये इनिशिएटिव उन काउ हर्डर्स को दिया जाएगा जो दूसरे राज्यों से देसी गाय जैसे साहिवाल, थरपाकर और गिर गाय खरीदते हैं। इन गायों को खरीदने पर जो उनके ट्रांसपोर्टेशन एक्सपेंसेस होंगे या इंश्योरेंस होंगे, उसके लिए यूपी की गवर्नमेंट उन्हें सब्सिडी प्रोवाइड करेगी और इस सब्सिडी के अलावा ये चालीस हजार रुपये भी दिए जाएंगे। उत्तर प्रदेश, इसकी कैपिटल है लखनऊ, इसके चीफ मिनिस्टर है योगी आदित्यनाथ और इसके गवर्नर है Anandiben Patel. Next question is which state of the US declared Diwali as a school holiday? America के किस राज्य ने दिवाली को स्कूल अवकाश घोषित किया है? इसका आंसर है option B New York. United States की न्यूयॉर्क सिटी ने दिवाली को as a school holiday declare किया है। ये डिक्लेरेशन न्यूयॉर्क सिटी के मेयर एरिक एडम्स ने किया है। दिवाली जो कि एक हिंदू फेस्टिवल है, इस फेस्टिवल को न्यूयॉर्क सिटी में पब्लिक हॉलीडेज में इसलिए शामिल किया गया है क्योंकि न्यूयॉर्क के पॉपुलेशन में सबसे ज़्यादा साउथ एशियन और इंडो कैरिबियन कम्युनिटीज़ हैं जो कि दिवाली और दूसरे हिंदू फेस्टिवल सेलिब्रेट करते हैं, इसलिए ये डिसीजन लिया गया है। न्यूयॉर्क सिटी ये यूनाइटेड स्टेट्स की मोस्ट पॉपुलर सिटी है। Next question is recently prime minister Narendra Modi received the order of the Nile honour of which country? हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस देश का ऑर्डर ऑफ द नाइल सम्मान प्राप्त हुआ है? इसका आंसर ऑप्शन है इजिप्ट। इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी अभी हाल ही में इजिप्ट के विजिट पर थे, जिन्हें इजिप्ट का highest civilian award order of the Nile से सम्मानित किया गया है। Order of the Nile honour इसे 1915 में स्टार्ट किया गया था और ये सम्मान उन्हें दिया जाता है जो किसी देश के हेड हों, जैसे इंडिया के प्राइम मिनिस्टर हेड हैं या फिर किसी कंट्री के प्रेसिडेंट हेड होते हैं, तो ये ऑनर इन कंट्रीज के हेड को उनके इनवैल्यूएबल सर्विस के लिए दिया जाता है। इजिप्ट का ये state honour prime minister Narendra Modi का अब तक का थर्टींथ हाईएस्ट स्टेट ऑनर था। इजिप्ट, इसकी कैपिटल है कायरो, इसकी करेंसी है इजिप्टियन पाउंड और इसके प्रेसिडेंट है अब्दुल फतेह एल सीसी।
जिन्होंने प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को ये ऑनर प्रेजेंट किया था। Next question is, World Bank has granted dash loans to improve technical education in India. विश्व बैंक ने भारत में तकनीकी शिक्षा में सुधार लाने के लिए कितना ऋण दिया है? इसका आंसर है option B 255 million dollar. World Bank ने इंडिया में टेक्निकल एजुकेशन को इम्प्रूव करने के लिए 255.5 मिलियन डॉलर को अप्रूव किया है। इस फाइनेंशियल एड से इंडिया के 275 गवर्नमेंट द्वारा चलाए जाने वाले टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स को बेनिफिट मिलेगा, जिसमें लगभग 3,50,000 स्टूडेंट्स को एनुअली 5 साल तक ये फाइनेंशियल एड प्रोवाइड किया जाएगा। और इस प्रोजेक्ट के अंडर इंडिया के रिसर्च, एंटरप्रेन्योरशिप, इनोवेशन और टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस के गवर्नेंस को इम्प्रूव किया जाएगा। वर्ल्ड बैंक इसे 4 जुलाई 1944 को फाउंड किया गया था। इसका हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है और इसके प्रेसिडेंट है अजय बंगा, जो वर्ल्ड बैंक के फोर्टीन्थ प्रेसिडेंट है। Next question is, which country became the world's second largest road network? कौन सा देश दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सड़क नेटवर्क बन गया? इसका आंसर है ऑप्शन डी इंडिया। इंडिया अब वर्ल्ड की सेकेंड लार्जेस्ट रोड नेटवर्क बन गई है, जिसमें इंडिया ने चाइना को सरपास किया है और अब इंडिया सेकेंड पोजीशन पर है। इंडिया में 2014 से लगभग पिछले 9 साल से 1.45 लाख किलोमीटर रोड्स को ऐड किया गया है और अभी रिसेंट में दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे को कंप्लीट किया जा रहा है, जो कि इंडिया का लॉन्गेस्ट रोड नेटवर्क होगा। रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री के एक डेटा के अकॉर्डिंग 9 साल पहले यानी 2014 तक इंडिया का रोड नेटवर्क 91,287 किलोमीटर था, जिसमें 1.45 लाख किलोमीटर ऐड किया गया है और अब इंडिया चाइना को पीछे छोड़कर वर्ल्ड की सेकेंड लार्जेस्ट रोड नेटवर्क बन चुकी है। इस रैंकिंग में फर्स्ट पोजीशन पर है USA. Next question is, India has signed an agreement with which country for legal aid in criminal probes? Bharat ने आपराधिक जांच में कानूनी सहायता के लिए किस देश के साथ एक समझौता किया है? इसका आंसर है ऑप्शन सी बेल्जियम। इंडिया और बेल्जियम ने हाल ही में एक अग्रीमेंट साइन किया है जिसका नाम है म्यूचुअल लीगल असिस्टेंट ट्रीटीज। इस अग्रीमेंट को दोनों कंट्रीज के बीच क्रिमिनल मैटर्स के लिए साइन किया गया है, जिसमें ये दोनों कंट्रीज एक दूसरे देश के क्रिमिनल्स पर एक्शन ले सकते हैं। जैसे कोई इंडिया का क्रिमिनल हो, वो बेल्जियम चला गया हो, तो बेल्जियम की गवर्नमेंट उस पर एक्शन ले सकती है, या फिर बेल्जियम का क्रिमिनल अगर इंडिया में हो तो इंडियन गवर्नमेंट उसका सर्च वारंट निकाल कर उस पर एक्शन ले सकती है। इस अग्रीमेंट का कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर के सेक्शन 105 के अंडर किया गया है, जो ये स्पेसिफाई करता है कि इंडिया के कोर्ट बेल्जियम के क्रिमिनल्स के लिए एक सर्च वारंट निकाल सकती है, या फिर बेल्जियम का कोर्ट इंडियन क्रिमिनल्स के लिए सर्च वारंट निकाल सकती है। बेल्जियम, इसकी कैपिटल है ब्रसेल्स, इसकी करेंसी है यूरो और इसके प्राइम मिनिस्टर है Alexander De Croo.
Next question is which team won the 2023 Premier Handball League? 2023 का प्रीमियर हैंडबॉल लीग किस टीम ने जीती? इसका आंसर ऑप्शन है Maharashtra Iron Man. Maharashtra Iron Man ने इस साल 2023 का प्रीमियर हैंडबॉल लीग का टाइटल जीता है और इस चैंपियनशिप को इसने पहली बार जीता है, जिसमें इसने फाइनल में गोल्डन ईगल्स उत्तर प्रदेश टीम को हराकर इस टाइटल को जीता है। 2023 का ये चैंपियनशिप राजस्थान में जयपुर के सवाई मानसिंह इंडोर स्टेडियम में आयोजित किया गया था। इस चैंपियनशिप में इगोर चिलसेलियो को most valuable player of the game का अवार्ड दिया गया। Next question is what rank has India secured in the World Competitiveness Index 2023? विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक 2023 में भारत ने कौन सी रैंक हासिल की है? इसका आंसर है ऑप्शन डी फोर्टीएथ। 2023 के वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स को रिलीज किया गया है, जिसमें इंडिया ने फोर्टीएथ रैंक हासिल किया है। इस इंडेक्स को International Institute for Management Development ने रिलीज किया था। वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स, ये इंडेक्स लगभग 336 कॉम्पिटिटिवनेस क्राइटेरिया पर बेस्ड थी, जैसे education sector, infrastructure sector, political sector या इकोनॉमिकल सेक्टर, इस तरह के 336 क्राइटेरिया पर ये बेस्ड थी, जिसमें इंडिया को 40वां रैंक दिया गया। इस इंडेक्स में डेनमार्क को टॉप रैंक दिया गया। डेनमार्क के बाद सेकंड पोजीशन पर है आयरलैंड, थर्ड है स्विट्जरलैंड, फोर्थ है सिंगापुर और फिफ्थ है Netherland. Next question is which company has signed a rupees 3700 crore deal with Denmark's Danske Bank? किस कंपनी ने डेनमार्क के डांस्के बैंक के साथ 3700 करोड़ रुपए का समझौता किया है? इसका आंसर है option C Infosys. IT firm Infosys ने डेनमार्क के डांस्के बैंक के साथ एक डील साइन किया है, जिसमें ये इस बैंक के डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन को बढ़ाएगी, उसे इन्हांस करेगी, बूस्ट करेगी। इस डील को 454 मिलियन डॉलर में साइन किया गया है, जो लगभग 3700 करोड़ रुपए के बराबर है, और इस डील को 5 साल के लिए साइन किया गया है। इसके अलावा इंफोसिस ने इंडिया में जो इस बैंक का सेंटर है उसे भी एक्वायर किया है, जिसमें लगभग 1400 से भी ज़्यादा प्रोफेशनल एम्प्लॉयज़ हैं। इंफोसिस इसे 2 जुलाई 1981 को फाउंड किया गया था। इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है और इसके सीईओ है Salil Parekh. Next question is where has the BSF hockey ground been inaugurated? BSF hockey मैदान का उद्घाटन कहाँ किया गया है? इसका आंसर है ऑप्शन सी पंजाब। पंजाब में जालंधर के बीएसएफ फ्रंटियर हेडक्वार्टर कैंपस में बीएसएफ हॉकी टर्फ ग्राउंड को इनॉग्रेट किया गया है। इस ग्राउंड का inauguration Union Youth Affairs and Sports Minister Anurag Singh Thakur ने किया है। Next question is Who has been elected as the Prime Minister of Greece? Greece के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? इसका आंसर है option D, Kyriakos Mitsotakis. Kyriakos Mitsotakis जो कि ग्रीस के सेंटर राइट लीडर हैं, इन्हें अब ग्रीस का प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट किया गया है। इन्हें प्राइम मिनिस्टर का ओथ ग्रीस के प्रेसिडेंट कैटेरिना सेकेलारोपोलो ने दिलाई है। ग्रीस इसके कैपिटल है एथेंस और इसकी ऑफिशियल करेंसी है euro. Next question is, where is the historical Kharchi Puja being celebrated? ऐतिहासिक खर्ची पूजा कहाँ मनाई जा रही है? इसका आंसर है option B, Tripura. Historical Kharchi Puja को त्रिपुरा में शुरू किया गया है। हिस्टोरिकल खर्ची पूजा जो त्रिपुरा का एक इंपॉर्टेंट रिलीजियस फेस्टिवल है, इस पूजा को यहाँ के लोग 14 देवी देवताओं जो इनके पूर्वज माने जाते हैं उन्हें ट्रिब्यूट करने के लिए इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाता है। त्रिपुरा इसकी कैपिटल है अगरतला, इसके चीफ मिनिस्टर है मानिक साहा, इसके गवर्नर है सत्यदेव नारायण आर्य और त्रिपुरा के कुछ फेमस फेस्टिवल्स हैं जिसमें गरिया पूजा, पिलक फेस्टिवल, खर्ची फेस्टिवल और अशोकाष्टमी फेस्टिवल शामिल है। Next question is, who has been awarded the first Kala Kranti lifetime achievement award? पहला कला क्रांति लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसे दिया गया है? इसका आंसर है option D, Pandit P D Baul. Padmashri awardee Pandit Purna Das Baul, इन्हें आई पी ए एफ का पहला कला क्रांति लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है। ये अवार्ड इन्हें ट्रेडिशनल बॉल म्यूजिक को वर्ल्ड में एक नई पहचान बनाने के लिए इनके आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन के लिए दिया गया है। आई पी ए एफ जिसे इंटरनेशनल परफॉर्मिंग आर्ट्स फेस्टिवल कहते हैं, ये कोलकाता में आयोजित की गई थी। आई पी ए एफ जिसे इंटरनेशनल परफॉर्मिंग आर्ट्स फेस्टिवल कहते हैं, इस अवार्ड सेरेमनी को पांचवी बार कोलकाता में होस्ट किया गया था। Next question is, who clinched the 2023 Queen's Club title? 2023 का क्वीन क्लब का खिताब किसने जीता? इसका आंसर है option A, Carlos Alcaraz. Carlos Alcaraz जो कि एक स्पेनिश टेनिस प्लेयर हैं, इन्होंने 2023 का क्वींस क्लब टाइटल जीता है। इन्होंने फाइनल में एलेक्स डी मिनौर को हराया है और अब ये फिर से वर्ल्ड के नंबर 1 टेनिस प्लेयर बन चुके हैं। कार्लोस अल्करज ये फोर्थ स्पेनिश प्लेयर हैं जिन्होंने इस टूर्नामेंट का टाइटल जीता है और एलेक्स डी माइनोर ये पहले ऑस्ट्रेलियन हैं जो इस टूर्नामेंट के फाइनल तक पहुंचे थे। इनसे पहले 2006 में Australian tennis player Lleyton Hewitt इस टूर्नामेंट में फाइनल में पहुंचे थे। क्वीन क्लब टूर्नामेंट ये एक टेनिस टूर्नामेंट है जिसे इस साल 2023 में लंदन के वेस्ट केंसिंगटन में आयोजित किया गया था। Next question is, which breed of calf has been born through surrogacy for the first time in Andhra Pradesh? Andhra Pradesh में पहली बार सरोगेसी के माध्यम से किस नस्ल के बछड़े का जन्म हुआ? इसका आंसर है ऑप्शन सी, साहिवाल। आंध्र प्रदेश में पहली बार सरोगेसी के थ्रू साहिवाल ब्रीड के काफ का जन्म हुआ। इस काफ के डोनर काउ और बुल थे जो दोनों ही साहिवाल ब्रीड के थे और इस साहिवाल काफ का जन्म ओंगोल ब्रीड के काउ से सरोगेट के थ्रू किया गया। इस सरोगेसी प्रोजेक्ट को तिरुमाला तिरुपति देवस्थानमस और श्री वेंकटेश्वरा वेटनरी यूनिवर्सिटी ने मिलकर किया था, जिसका एम इंडिजेनस कैटल ब्रीड्स यानी जो देसी गायें हैं उन्हें प्रमोट करना था। Next question is, recently UP government has announced Noida's Amaltas road rename dash. हाल ही में यूपी की सरकार ने नोएडा के अमलतास रोड का नाम बदलकर क्या करने की घोषणा की है? इसका आंसर है ऑप्शन डी रामनाथ गोयनका मार्ग। उत्तर प्रदेश के नोएडा गवर्निंग बॉडी ने अमलतास मार्ग का नाम बदलकर रामनाथ गोयनका मार्ग रख दिया है। रामनाथ गोयनका जो कि एक न्यूज़पेपर पब्लिशर थे, इन्होंने 1932 में इंडियन एक्सप्रेस को पब्लिश किया था और इन्होंने 1975 से 1977 के इमरजेंसी ड्यूरेशन में प्रेस के बेसिक राइट्स के सस्पेंशन को लेकर पब्लिश किया था, जिससे ये पहचान में आने लगे थे। और 1988 में प्रेस के फ्रीडम को कंट्रोल करने के लिए राजीव गांधी की गवर्नमेंट द्वारा लाई गई डिफामेशन बिल को अपोज करने में इन्होंने बहुत बड़ा रोल प्ले किया था और इनकी डेथ 1991 में हुई थी। और अब अमलतास मार्ग का नाम बदलकर इनके नाम पर रामनाथ गोयनका मार्ग रखा गया है। नोएडा इसे new Okhla industrial development authority कहते हैं। Next question is, who has recently won the check LET golf title? हाल ही में चेक एलईटी गोल्फ खिताब किसने जीता? इसका आंसर है ऑप्शन ए दीक्षा डागर। दीक्षा डागर ने 2023 का check ladies European tour golf title जीता है। ये इनका सेकंड एलईटी टाइटल है। इस टाइटल को जीतने के बाद Diksha Dagar second Indian woman बनी है जिन्होंने एलईटी टूर्नामेंट को एक बार से ज़्यादा जीता है। इन्होंने पहली बार इस टूर्नामेंट को 2019 में जीता था और अब इनका 2023 में ये दूसरा टाइटल है। इंडियन गोल्फर अदिति अशोक ये पहले इंडियन वुमेन थी जिन्होंने इस टाइटल को एक बार से ज़्यादा जीता था। सो गाइज, ये थे आज और कल के टॉप 20 questions. Now it's time for quiz. आज का क्विज है, which IIT has successfully conducted a test flight for cloud seeding? किस आईआईटी ने क्लाउड सीडिंग के लिए सफलतापूर्वक परीक्षण उड़ान आयोजित किया है? आपके ऑप्शन है आईआईटी दिल्ली, आईआईटी रुड़की, आईआईटी कानपुर या आईआईटी खड़गपुर। इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में करना है। सो गाइज, आज की video में बस इतना ही। अगर आपको video पसंद आई तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। Thanks for watching guys and have a good day. Bye bye.